Welcome to BSC Bihar state exam में आपका स्वागत है। यह वीडियो BSSC inter level का जो वैकेंसी निकला है उसी के लिए आज हम लोग मैथ का Practice Set 17 का डिस्कशन करने वाले हैं। जो प्लेटफॉर्म द्वारा वॉल्यूम 2 के माध्यम से 20 सेट का प्रैक्टिस बुक निकाले गए, उसी प्रैक्टिस बुक में से Practice Set 17 के मैथ के जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बनते हैं सारे का इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। वीडियो शुरू करने के पहले चैनल को Subscribe कर ले, साथ ही बेल बटन को दबा दे ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पे मिल सके। साथ ही यह वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों के बीच यह वीडियो आसानी से पहुंच सके। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं आज के इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। पहला प्रश्न है, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 588 से गुना करने पे प्राप्त एक पूर्ण वर्ग प्राप्त हो जाए। छोटी संख्या ज्ञात करना है तो क्या कीजिए, 588 का एलसीएम ले लीजिए। 588 का एलसीएम लेंगे तो कितना से दो से लगाएंगे, दो दूना चार, नौ दूना अठारह, चार दूना आठ, फिर कितना करेंगे दो से लगा देते हैं, दो से लगाएंगे एक, चार दूना आठ, सात दूना चौदह। अब कितना सात से लगा देते हैं तो सात दूना चौदह, सात या इक्कीस, एक मरते। अब कितना लग जाएगा, तीन सात से लगाएंगे, सात या इक्कीस, तीन मरते। अब देखिए ये दो तो दो पेयर बना रहा है यानी बढ़ गए, ये सात और ये सात भी पेयर बना रहा है, लेकिन यह तीन के लिए एक और तीन से अगर हम मल्टीप्लाई कर दे तो वह संख्या क्या होगा, पूर्ण वर्ग हो जाएगा। यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन बी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या जो दिया गया इक्वेशन चार के पावर इकसठ, चार के पावर बासठ, चार के पावर तिरसठ, चार के पावर चौसठ को पूर्णतः विभाजित करेगा। सबसे पहले क्या कीजिए, चार के पावर इकसठ, इन सभी में से चार के पावर सिक्सटी वन को अगर हम कॉमन ले लेंगे तो बचेगा कितना, वन प्लस फोर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस फोर का क्यूब। क्लियर है। अब देखिए जब इसको ऐड कीजिएगा चार का क्यूब कितना होता है चौंसठ, चार का स्क्वायर सोलह प्लस चार प्लस कितना वन। जब इन सभी को ऐड कीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा, इसमें कितना चार के पावर सिक्सटी वन से हमको मल्टीप्लाई करना है। जब इसको ऐड कीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा, देखिए चौंसठ, ये पूरा ऐड करके एट्टी फाइव हो जाएगा। कितना एट्टी फाइव, ठीक है एट्टी फाइव। चार की पावर सिक्सटी वन से एट्टी फाइव को हमको मल्टीप्लाई करना है। पूछ क्या रहा है ऑप्शन में कौन, देखिए यहाँ पे पाँच है, इसमें चार है, यानी इसमें दो छुपा हुआ है। इस बात को हम लिख सकते हैं चार के पावर साठ मल्टीप्लाई चार मल्टीप्लाई एट्टी फाइव।
देखिए जब इसको लिखेंगे तो अब देखिए चार के पावर सिक्सटीन मल्टीप्लाई देखिए पाँच चौक बीस हासिल दो, आठ चौक बत्तीस, तैंतीस एक चौंतीस, तीन सौ चालीस। अब देखिए ऑप्शन के हिसाब से यहाँ पे जीरो आ रहा है, जीरो यानी दस से डिविजिबल है, यानी ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा? ऑप्शन बी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि एक कक्षा की दो बैच है ए और बी, ठीक है। बैच ए में चौवालीस छात्र है और बैच बी में छप्पन छात्र है। यदि बैच ए का औसत भार 43 किलोग्राम और बी का औसत भार उनचालीस किलोग्राम है तो पूरी कक्षा का औसत भार ज्ञात कीजिए। देखिए दो क्लास है, क्लास ए है और दूसरा क्लास क्या है, बी है। ए में स्टूडेंट की संख्या कितना दिया गया तो चौवालीस, अब बी में स्टूडेंट की संख्या कितना दिया गया 56, यानी टोटल स्टूडेंट का बात किया जाए तो टोटल स्टूडेंट कितना है हंड्रेड। टोटल स्टूडेंट कितना हो गया हंड्रेड, क्योंकि चौवालीस और छप्पन को ऐड करेंगे तो हंड्रेड आ जाएगा। कह रहा है ए का औसत भार एवरेज दिया गया है कितना, एवरेज दिया गया ए का कितना फोर्टी थ्री, अब बी का एवरेज दिया गया थर्टी नाइन, यानी ए का सम अगर निकाल दे तो कितना, ए का टोटल सम निकाल दे यानी फोर्टी फोर में फोर्टी थ्री से मल्टीप्लाई कीजिएगा, ये कितना आ जाएगा। देखिए चार ते बारह के दो हासिल एक, चार ते बारह, तेरह के चौदह, चार चौके सोलह, चौदह और सोलह कितना हो जाएगा यानी नौ, यानी रिमाइंडर नौ, चार चौके सोलह, सोलह और चार कितना हो जाएगा अट्ठा सोलह, दो दो हो जाएगा अट्ठाईस, यानी सत्रह एक अट्ठाईस, अठारह सौ बानवे इसका मल्टीप्लाई कीजिएगा कितना वन एट नाइन टू, और फिफ्टी सिक्स को थर्टी नाइन से अगर आप मल्टीप्लाई कीजिएगा ये आ जाएगा two one eight four, two one eight four, ठीक है। अब क्या कर रहा है, इनका पूरी का औसत यानी इन दोनों का सम करके हमको क्या करना होगा, सौ से डिवाइड कर देना होगा। जब इन दोनों को ऐड कीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा चार दो छः, आठ दो नौ सोलह, एक सत्रह के साथ हासिल एक, आठ एक नौ, नौ एक दस के शून्य हासिल एक, दो एक तीन, तीन और एक कितना हो जाएगा चार, यानी चालीस छिहत्तर को हमको सौ से डिवाइड करेंगे तो एवरेज आ जाएगा सौ, ये वाला संख्या, यानी टोटल एवरेज कितना आ जाएगा फोर्टीन पॉइंट सेवन सिक्स, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन बी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, यदि ए का भाग बी के तीन बटा चार भाग के और बी का भाग सी के एक बटा दो भाग के तथा सी का भाग डी के चार बटा पाँच भाग के बराबर है तो A ratio B ratio C ratio D का मान ज्ञात कीजिए। देखिए ए का वैल्यू कितना दिया गया, ए का भाग बी के तीन बटा चार के बराबर है। इस बात को हम लोग लिख सकते हैं क्या, ए बटा बी, ए बटा बी बराबर हम लोग लिख सकते हैं तीन बटा चार, क्योंकि बी यहाँ पे मल्टीप्लाई में है तो यहाँ डिवाइड में आ गया, यानी ए रेशियो बी हम लोग क्या लिख सकते हैं, three ratio A ratio B लिख सकते हैं थ्री रेशियो फोर। आगे क्या कर रहा है, बी का भाग सी के भाग के एक बटा दो के बराबर है, यानी बी का जो भाग है वह सी के भाग के एक बटा दो के बराबर है, यानी सी यहाँ मल्टीप्लाई में है तो यहाँ डिवाइड में आ जाएगा, बी बटा सी हम लोग लिख सकते हैं कितना वन बाई टू, यानी अगर रेशियो में यहाँ सी के साथ रेशियो लगा दे, यहाँ लिख सकते वन, यहाँ पे दो। अब जब एक साथ कंबाइंड रेशियो अगर इन तीनों का निकाला जाए तो देखिए चार दूना आठ यानी चार, और यहाँ कितना हो जाएगा तीन, यानी three ratio four ratio eight. आगे क्या कह रहा है, सी का भाग डी के भाग का चार बटा पाँच है, सी का भाग डी के भाग का कितना चार बटा पाँच भाग है, ठीक। तो सी डी यहाँ मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में आ जाएगा, तो सी बाई डी हम लोग क्या लिख सकते हैं फोर बाई फाइव, कितना फोर बाई फाइव, यानी यहाँ सी रेशियो डी हम लोग निकाल सकते हैं। सी की जगह पे यहाँ पे फोर है ये लिख सकते हैं, और डी की जगह पे यहाँ कितना फाइव। अगर इसमें चार से मल्टीप्लाई कर दो से मल्टीप्लाई कर दे तो रेशियो बराबर हो जाएगा, यानी करेक्ट रेशियो कितना आ जाएगा, देखिए थ्री तो थ्री है, फोर तो फोर, सी की जगह पे कितना हो जाएगा आठ और डी की जगह पे कितना दस, यानी correct ratio three ratio four ratio eight ratio ten, यानी ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन डी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है ए और बी की आय का अनुपात सेवन रेशियो फाइव है। ए और बी क्रमशः चार हजार और पैंतीस सौ रुपया बचाते हैं। यदि बी का व्यय ए के व्यय का आधा है तो ए और बी की कुल आय ज्ञात कीजिए। कुल आय कितना, सात और पाँच कितना हो जाएगा बारह, बारह का जो भी संख्या मल्टीपल होगा वही इसका करेक्ट आंसर होगा। केवल ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट आंसर होगा। कौन सा, ऑप्शन सी, केवल सी, क्योंकि सी ही ऐसा प्रश्न है जो बारह का मल्टीपल है। अगर इसको बनाने के लिए कहा जाए तो देखिए कैसे बनाएंगे हम लोग। ए और बी के आय, आय में से अगर हम व्यय को घटा ले तो क्या बचेगा, बचत। आय में से बचत को अगर घटा लेंगे तो क्या बचेगा, व्यय बचेगा। आय कितना दिया गया, ए की आय दिया गया कितना सेवन एक्स और बी की आय कितना दिया गया है फाइव एक्स, ठीक है। ए की आय में से अगर उनके बचत यानी चार हजार को घटा ले, अब बी के आय में से उनके बचत पैंतीस सौ को घटा ले तो यह क्या बच रहा है, व्यय बच रहा है। कह रहा है कि बी का व्यय ए के व्यय का आधा है, बी का जो व्यय है ए के व्यय का आधा है, ठीक, इसका आधा बी के बराबर है। अब इसको सॉल्व कीजिएगा तो यहाँ से x का वैल्यू निकल जाएगा। जब सॉल्व कीजिएगा तो देखिए सेवन एक्स माइनस चार हजार बराबर क्या लिख सकते हैं, पाँच दूना दस, टेन एक्स माइनस पैंतीस दूना सत्तर यानी सात हजार, ठीक। जब इसको x को एक तरफ लेंगे, ये सात इधर आ जाएगा, सात हजार में से चार हजार घटेगा तो कितना आएगा तीन हजार। ये देखिए ये सात सेवन एक्स इधर आके दस एक्स में से घटेगा तो कितना हो जाएगा थ्री एक्स, यानी x से तीन से तीन कैंसिल, यानी x का वैल्यू कितना हो गया एक हजार, x का वैल्यू कितना आ गया एक हजार। क्वेश्चन में पूछ रहा है कि a और b का कुल आय, कुल आय कितना है सेवन और five x, seven x plus five x, सात और पाँच कितना हो जाएगा बारह एक्स, यानी बारह एक्स और x का वैल्यू कितना आ गया एक हजार, बारह गुने एक हजार, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा कितना बारह हजार। क्लियर है, यानी ऑप्शन सी। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए।
एक बल्लेबाज अपने पंद्रहवें पारी में चार रन बनाता है तो उसकी रन औसत से तीन रन कम हो जाती है। चौदहवें पारी तक उसका औसत रन कितना था? देखिए चौदहवें पारी तक उसने एवरेज एक्स रन बना रहा था, कितना एक्स रन, यानी उसने चौदह पारी तक टोटल कितना रन बनाया, fourteen into x, total run इसने इतना बनाया। पंद्रहवीं पारी में उसने चार रन और बना लिया, ठीक। आगे क्या हो रहा है, तो उनके रन औसत से तीन कम हो गया। अब पंद्रहवीं पारी में क्या हुआ, उसका एवरेज एक्स था, तो अब नया एवरेज क्या हो गया, एक्स माइनस थ्री, और टोटल रन कितना, यह पंद्रहवीं पारी तक का एवरेज है, यानी टोटल पंद्रह से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल रन निकल जाएगा। जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये हो जाएगा फोर्टीन एक्स प्लस फोर बराबर फिफ्टीन एक्स माइनस पंद्रह या पैंतालीस फोर्टी फाइव, यानी पंद्रह एक्स इधर पैंतालीस इधर आके प्लस में आ जाएगा, तो यहाँ पैंतालीस और चार कितना हो जाएगा उनचास, फोर्टी नाइन बराबर कितना हो जाएगा एक्स, यानी एक्स का वैल्यू कितना आ गया फोर्टी नाइन। एक्स यानी कहने का मतलब चौदहवीं पारी तक उसका रन का औसत कितना था, एक्स था, एक्स यानी फोर्टी नाइन था, यानी correct answer option A. Next अगला प्रश्न देखिए, चार वर्ष पहले श्याम की आयु राम की आयु का तीन बटा चार था। क्या कर रहा है, श्याम की आयु राम की आयु, श्याम का जो आयु है वह राम के आयु का कितना था, तीन बटा चार था। कब था, यह चार वर्ष पहले, यानी श्याम रेशियो राम लिख सकते हैं कितना, थ्री बाई फोर। यह चार वर्ष पहले था। अब से चार वर्ष बाद, यह देखिए यह अब से चार वर्ष बाद क्या हो रहा है, श्याम की आयु राम की आयु का पाँच बटा छः हो जाएगा, यानी श्याम की आयु अब से, यहाँ बाद वाला बात कर रहे हैं, श्याम की आयु, श्याम की आयु क्या है, राम की आयु का पाँच बटा छः हो जाएगा, ठीक। यानी श्याम बटा राम कितना हो जाएगा, फाइव बाई सिक्स। कहने का मतलब पहले कितना था, थ्री बाई फोर, ठीक, अब कितना हो रहा है, ये पहले श्याम था, यहाँ पे राम था, अब यही कितना हो रहा है, फाइव बाई सिक्स हो रहा है। यह कितना का डिफरेंस आ रहा है, इधर भी देखिएगा तीन आ दो पाँच का, इधर भी देखिएगा तो चार आ दो छः, दो का डिफरेंस आ रहा है, ठीक। कह रहा है क्या, यह कब हो रहा था, अब से चार वर्ष पहले। यहाँ देखिए प्रेजेंट एज का बात किया, जब प्रेजेंट का बात कर रहे हैं, ठीक, यहाँ से चार वर्ष पहले था और यहाँ से चार वर्ष बाद, यानी चार वर्ष पहले थ्री रेशियो फोर था और चार वर्ष बाद फाइव रेशियो सिक्स, यानी टोटल कितना का डिफरेंस आ गया, आठ वर्ष का। यहाँ यूनिट में कितना, दो यूनिट का डिफरेंस आ गया, यानी दो यूनिट का वैल्यू कितना दिया गया, आठ, यानी एक यूनिट का वैल्यू कितना हो गया, चार। यानी कहने का मतलब पहले, सबसे पहले श्याम की आयु कितना था, यानी आठ, एक यूनिट का वैल्यू चार, यानी तीन यूनिट का वैल्यू बारह।
चार यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा सोलह। यह कब था, चार वर्ष पहले, यानी यहाँ से प्रेजेंट आने के लिए चार ऐड करना पड़ेगा, यहाँ से प्रेजेंट एज आने के लिए चार ऐड करना पड़ेगा। बारह चार कितना हो जाएगा सोलह, और सोलह और चार कितना हो जाएगा बीस। यानी पूछ क्या रहा है, श्याम की वर्तमान आयु, श्याम की वर्तमान आयु कितना सोलह वर्ष, यानी correct answer option C, option C इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, किसी चुनाव में दो उम्मीदवार थे, विजेता उम्मीदवार को बावन परसेंट मत प्राप्त हुए और वह 1800 मतों से चुनाव जीत गया, तो हारने वाले उम्मीदवार को कितना मत प्राप्त हुआ। देखिए एक व्यक्ति जीतने वाला ने बावन परसेंट मत प्राप्त किया, ठीक है, तो हारने वाला कितना होगा, टोटल होता है हंड्रेड परसेंट, यानी बावन परसेंट ये प्राप्त कर लिया था, दूसरा अड़तालीस परसेंट प्राप्त करेगा हारने वाला। लेकिन बावन परसेंट और अड़तालीस परसेंट का डिफरेंस देखिएगा तो यह डिफरेंस आता है चार परसेंट, यानी यही चार परसेंट एक्स्ट्रा वोट से उसने क्या किया, जीता। यह जो चार परसेंट है अठारह सौ के बराबर है, यानी चार परसेंट का वैल्यू कितना है, अठारह सौ का बराबर है। क्वेश्चन में कह रहा है कि हारने वाले उम्मीदवार को कितना मत प्राप्त हुआ, हारने वाले अड़तालीस परसेंट यानी चार परसेंट का वैल्यू अठारह सौ है, अड़तालीस परसेंट का वैल्यू कितना होगा, इसमें अगर हम बारह से मल्टीप्लाई कर दें तो बारह चौक अड़तालीस, यानी अड़तालीस परसेंट का वैल्यू हो जाएगा कितना, अठारह सौ में हमको क्या करना होगा, बारह से मल्टीप्लाई करना होगा, डबल जीरो बारह अठे छियानवे, बारह में टोटल बारह अठे छियानवे यानी छः हासिल नौ, बारह नौ कितना हो जाएगा इक्कीस, यानी two one six double zero इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन बी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, दस परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर दो वर्ष के लिए एक धनराशि निवेश किया जाता है। यदि ब्याज अर्धवार्षिक गणना की जाए तो इसमें एक हजार सात सौ बासठ रुपया अधिक ब्याज प्राप्त होता है। निवेश की गई धनराशि ज्ञात कीजिए। पहले दस परसेंट की दर से दो वर्ष का टू ईयर का दो, दो ईयर का क्या चाहिए, कंपाउंड इंटरेस्ट। कंपाउंड इंटरेस्ट कितना होगा, दस परसेंट की दर से दो वर्ष का कंपाउंड इंटरेस्ट दस प्लस दस प्लस दस गुने दस बटा सौ, इस तरह से हम लोग निकाल सकते हैं, यानी कैंसिल ट्वेंटी वन परसेंट, यानी दो वर्ष का कंपाउंड इंटरेस्ट कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन परसेंट। आगे क्वेश्चन में क्या कर रहा है, ब्याज की गणना कैसे करना है, तो अर्धवार्षिक करना है। किस तरह से, अर्धवार्षिक। अर्धवार्षिक करने का मतलब दर को आधा करेंगे, यानी दस परसेंट है तो अब नया रेट कितना हो जाएगा पाँच परसेंट की दर से, ठीक। पहले टाइम कितना था, रेट हो जाएगा पाँच परसेंट, और टाइम पहले कितना था दो वर्ष था, अब टाइम कितना हो जाएगा फोर ईयर, यानी पाँच परसेंट की दर से चार वर्ष का कंपाउंड इंटरेस्ट निकाल देंगे, यानी इसी तरह निकालेंगे, यानी पहला कंपाउंड इंटरेस्ट पाँच प्लस पाँच।
प्लस पाँच गुने पाँच बटा सौ करेंगे। जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो पाँच दूना दस, ten point two five, ten point two five, ये एक पाँच वर्ष का, फिर अगला पाँच वर्ष का निकालेंगे तो ये भी कितना आ जाएगा टेन पॉइंट टू फाइव, यानी टेन पॉइंट टू फाइव अगला पाँच वर्ष का ten point two five plus ten point two five, दोनों को ऐड कर देंगे तो चार वर्ष का निकल जाएगा, plus ten point two five multiply ten point two five divide by hundred. जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये टोटल सॉल्व होकर आपको आ जाएगा कितना twenty one point five five, twenty one point five five. कहने का मतलब पहले क्या था, पहले 21% इंटरेस्ट था कंपाउंड इंटरेस्ट, अब इंटरेस्ट कितना 21.55, यानी कितना ज़्यादा इंटरेस्ट प्राप्त हो रहा है तो 0.55 इंटरेस्ट ज़्यादा प्राप्त हो रहा है। जबकि क्वेश्चन में कह रहा है कि हमको 0.55 नहीं सत्रह सौ बासठ ज़्यादा प्राप्त हो रही है, यानी 0.55 का वैल्यू हो गया सत्रह सौ बासठ, यानी एक परसेंट का वैल्यू कितना हो गया सत्रह सौ बासठ डिवाइड बाई पचपन, ये पॉइंट हटेगा तो ऊपर सौ से मल्टीप्लाई होगा। अब क्या पूछ रहा था, धन राशि ज्ञात के निवेश की गई, या निवेश कितना हंड्रेड परसेंट करते एक परसेंट का वैल्यू उतना है तो हंड्रेड परसेंट निकाल देंगे, यानी सत्रह सौ बासठ डिवाइड बाई पचपन मल्टीप्लाई हंड्रेड मल्टीप्लाई हंड्रेड। जब इसको सॉल्व कीजिएगा देखिए ये पचपन से नियरेस्ट बत्तीस मरते कंप्लीट कट जाएगा, बत्तीस मरते, यानी करेक्ट आंसर three two double zero double zero, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन बी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है वह संख्या क्या होगा जो हमेशा दो अंकीय संख्या और संख्या के अंकों के परस्पर बदलाव पर प्राप्त की गई संख्या के योग का गुणनफल ज्ञात कीजिए। दो अंक की संख्या होता क्या है तो आपको पता है टेन एक्स प्लस वाई, एक संख्या टेन एक्स प्लस वाई दो अंक की संख्या, कह रहा है कि दो अंक और उनके अंकों को परस्पर बदल दिया जाए। अब क्या क्या नया क्या हो जाएगा टेन वाई प्लस एक्स, ठीक। बाद में क्या करा परस्पर बदल और संख्या के योग, अब इन दोनों को ऐड कर देंगे, ऐड करेंगे तो दस एक्स यहाँ है, एक एक्स यहाँ है तो इलेवन एक्स हो जाएगा, प्लस एक वाई यहाँ है, दस गो वाई यहाँ है तो ग्यारह गो वाई यानी इलेवन वाई, यानी इलेवन कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा एक्स प्लस वाई। क्वेश्चन में पूछ रहा है कि उनकी गुणनखंड क्या है, तो उनका गुणनखंड कितना आ गया ग्यारह आ गया, यानी correct answer option C, option C इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, एक दुकानदार अपनी वस्तु पर इस प्रकार मूल्य अंकित करता है कि वह 20% छूट देने के उपरांत भी उसको 8% का लाभ होता है। उस वस्तु का अंकित मूल्य ज्ञात कीजिए। हमको अंकित मूल्य ज्ञात करना है जिसका लागत मूल्य पाँच सौ रुपया है, पाँच सौ रुपया का सामान खरीदे।
इस पे हमको आठ परसेंट का ओवरऑल प्रॉफिट हो रहा है, यानी कितना प्रॉफिट हो रहा है, एक सौ आठ बटा सौ। ठीक, यह कब हो रहा है, जब अंकित मूल्य पे हमने क्या किया, बीस परसेंट का छूट दे दिया। बीस परसेंट छूट देने का मतलब इसका अस्सी परसेंट में बेच रहे, यानी डबल जीरो, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, चार से काट देते, चार दूना आठ, चार दूना आठ, सात चौक अट्ठाईस, सत्ताईस मरते, ये दो से कट जाएगा पचास, ट्वेंटी फाइव मरते, यानी ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को मल्टीप्लाई कीजिएगा कितना, ट्वेंटी सेवन से, यानी यही इसका क्या होगा, अंकित मूल्य, यानी ए निकल जाएगा, यानी करेक्ट आंसर आपको आ जाएगा कितना, छः सौ पचहत्तर, सिक्स सेवन फाइव। क्लियर है, यानी ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, ये कह रहा है यदि six sec square theta minus fourteen sec theta plus twenty five बराबर जीरो और थीटा एक न्यून कोण हो तो टेन थीटा का मान ज्ञात कीजिए। देखिए यह क्या है, यह क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपको लग रहा है, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमने क्या किया, सेक थीटा को, सेक थीटा को हमने एक्स मान लिया, क्या एक्स। अब देखिए इस जगह पे हम लोग लिख सकते हैं sixteen x square minus fourteen x plus twenty five बराबर जीरो लिख सकते हैं। जब इसको द्विघात समीकरण को जब सॉल्व कीजिएगा तो यहाँ लिख सकते हैं कितना, sixteen x square minus minus twenty x minus twenty x plus twenty five बराबर जीरो। ठीक है, क्योंकि सोलह से पच्चीस में मल्टीप्लाई कीजिएगा, जो मल्टीप्लाई करने के बाद आता है वही इन दोनों को तोड़ने के बाद आ जाएगा। सोलह को पच्चीस से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो फोर हंड्रेड आ जाएगा और इन बीस को बीस से भी मल्टीप्लाई कीजिएगा तो फोर हंड्रेड प्राप्त हो जाएगा। अब क्या कीजिए, इसमें से फोर एक्स कॉमन ले लेंगे, तो फोर एक्स कॉमन ले लेने के बाद यहाँ कितना बचेगा, फोर एक्स माइनस फाइव। यहाँ देखिए यहाँ बीस एक्स है तो इसमें से अगर हम पाँच कॉमन ले लेते तो कितना बचेगा, पाँच को बीस, फोर एक्स माइनस फाइव, ठीक है, बराबर जीरो। यानी कहने का मतलब यहाँ हम लिख सकते हैं four x minus five into कितना, four x minus five, four x minus five बराबर कितना, जीरो। यानी फोर एक्स माइनस फाइव यानी स्क्वायर करेंगे तो इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, जीरो के स्क्वायर करेंगे तो जीरो, दोनों एक सेम है, स्क्वायर करेंगे यानी फोर एक्स बराबर फोर एक्स माइनस फाइव बराबर जीरो, यानी फोर एक्स बराबर हम लोग लिख सकते हैं कितना, फाइव, यानी एक्स बराबर कितना लिख सकते हैं, फाइव बाई फोर। कहने का मतलब एक्स यानी सेक थीटा का वैल्यू कितना आ गया, सेक थीटा का वैल्यू आ गया फाइव बाई फोर। ठीक, सेक थीटा होता क्या है तो आपको पता होगा, सेक थीटा होता है एच बटा बी। सेक थीटा होता क्या है, एच, एच बटा बी, क्या होता है, एच बटा बी। अगर आपको पता हो एक ट्रिपलेट होता है थ्री फोर फाइव का एक ट्रिपलेट होता है जिसमें फाइव होता है हाइपोटेनस, ठीक, एच, यहाँ बी के जगह पे कितना दिया गया, चार दिया गया, तो पी के जगह पे कितना होगा, थ्री हो जाएगा, क्योंकि यह क्या होता है, ट्रिपलेट होता है।
ट्रिपलेट। ठीक, हमसे पूछ रहा है टेन थीटा का वैल्यू ज्ञात कीजिए। टेन थीटा हमको पता है टेन थीटा होता क्या, पी बटा बी। टेन थीटा क्या होता है, पी बटा बी। पी के जगह पे थ्री रखेंगे, बी के जगह पे फोर, यानी थ्री बाई फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा, ऑप्शन बी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, एक आयत का परिमाप और लंबाई फाइव रेशियो वन है, यदि आयत का क्षेत्रफल 216 सेंटीमीटर स्क्वायर हो तो आयत की लंबाई ज्ञात कीजिए। क्या करना है, आयत का लंबाई, आयत का परिमाप क्या होता है, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, ये होता है आयत का परिमाप। और आयत का परिमाप कितना दिया गया, फाइव एक्स, यानी इसकी जगह पे हम लोग फाइव एक्स लिख सकते हैं। आगे देखिए टू इंटू लंबाई कितना है, वन एक्स, यानी लंबाई की जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, वन एक्स प्लस बी बराबर कितना लिख सकते हैं, फाइव एक्स। जब इसको सॉल्व कीजिएगा टू एक्स प्लस बी बराबर हम लोग लिख सकते हैं फाइव एक्स, यानी two x plus b plus two b, यानी टू बी बराबर हम लोग क्या लिख सकते हैं, थ्री एक्स, यानी यह टू एक्स माइनस में आ जाएगा, यानी बी के जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, एक्स बाई टू। क्लियर है। अब क्या कर रहा है, आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, आयत का क्षेत्रफल हमको पता है लंबाई इंटू चौड़ाई होता है। क्या आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई। आयत का क्षेत्रफल का बात किया जाए तो ये क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई, लंबाई को चौड़ाई से मल्टीप्लाई करना। लंबाई कितना दिया गया आप देख रहे हैं, लंबाई की दिया गया one x, one x into चौड़ाई कितना दिया गया, बी की जगह पे हम लोग लिख सकते हैं कितना, थ्री एक्स बाई टू, और इसका क्षेत्रफल कितना दिया गया दो सौ सोलह, कितना दो सौ सोलह। अब देखिए तीन से काटिएगा तो तीन सौ इक्कीस, सात मरते, तीन दूना छः बहत्तर मरते, दो से मल्टीप्लाई होगा तो दो दूना चार, सात दूना चौदह, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस बराबर क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर, यानी एक्स का वैल्यू कितना आ गया ट्वेल्व, एक्स का वैल्यू आ गया बारह। कहने का मतलब आगे क्वेश्चन में क्या कहा, आयत की लंबाई, लंबाई कितना वन एक्स, वन एक्स यानी वन मल्टीप्लाई कितना बारह, यानी करे कितना आ जाएगा ट्वेल्व सेंटीमीटर, यानी ऑप्शन सी इस ऑप्शन ए इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, option A. Question number fourteen क्या कर रहा है, देखिए यहाँ दिया है दो के पावर टू, फोर के पावर टू, सिक्स के पावर टू और twenty plus dot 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 twenty two के पावर टू को सिंप्लीफाई करना है। हमने क्या किया, यहाँ से दो के पावर दो को कॉमन ले लिया, दो के पावर दो कॉमन लेने के बाद क्या बचेगा, एक के पावर दो प्लस दो के पावर दो प्लस तीन के पावर दो plus dot dot dot, last में बचेगा इलेवन के पावर टू, इलेवन के पावर टू। अगर हमको पता हो लगातार प्राकृतिक संख्या के वर्गों का योग का फॉर्मूला होता है n into n plus one into two n plus one by six, n into n plus one into two n plus one by six. अब यहाँ फॉलो करेंगे तो देखिए दो के पावर दो कितना हो जाएगा चार, मल्टीप्लाई, देखिए इसके जगह पे हम लोग लिख सकते हैं इनकी जगह पे ग्यारह, नंबर ऑफ टर्म कितना इलेवन, मल्टीप्लाई कितना इलेवन प्लस वन कितना हो जाएगा ट्वेल्व, मल्टीप्लाई कितना ग्यारह दूना बाईस, बाईस और एक कितना हो जाएगा तेईस, यानी ट्वेंटी थ्री डिवाइड बाई कितना सिक्स, सिक्स से हमको डिवाइड कर देना है। जब सिक्स से डिवाइड करेंगे तो छः दूना बारह, चार दूना आठ, आठ में ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट्टी एट में ट्वेंटी थ्री से हमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। एट्टी एट में ट्वेंटी थ्री से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आ जाएगा बीस सौ चौबीस, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन ए इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन ए। क्लियर है? नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा भिन्न सबसे बड़ा भिन्न है? सबसे बड़ा भिन्न ज्ञात करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। पहले इन दोनों में क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, देख लीजिए सिक्स बाई इलेवन और यहाँ कितना दिया गया thirteen by eighteen. Six by eleven करने का मतलब छः को ग्यारह से मल्टीप्लाई बटा ग्यारह दिया तेरह बटा अठारह, यानी अठारह को छः से मल्टीप्लाई करेंगे, अठारह छक टोटल से यानी एक सौ आठ, और ग्यारह में तेरह से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ तैंतालीस, वन फोर्टी थ्री, यानी ये छोटा है ये बड़ा है, यानी इसके साथ आगे का चेक करेंगे, यानी तेरह बटा अठारह के साथ हम लोग क्या चेक करते हैं fifteen by twenty two, fifteen by twenty two यानी तेरह दूना छब्बीस के छः हासिल दो, तेरह दूना छब्बीस सत्ताईस एक अट्ठाईस दो सौ छियासी, और ये देखिए अठारह पच्चीस नब्बे हासिल नौ, सत्ताईस अठारह हो जाएगा सत्ताईस यानी ट्वेंटी सेवन यानी दो सौ सत्तर, यानी इन दोनों में कौन बड़ा है ये बड़ा है, यानी इसको हम लोग को छोड़ देना होगा। अब थर्टीन बाई एटीन के साथ हमको क्या चेक करना पड़ेगा, nineteen by thirteen six, ninety by thirty six. जब क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा नब्बे को तेरह को छत्तीस कीजिएगा तो ये आ जाएगा कितना अठारह सौ छः अठहत्तर यानी चार सौ अड़सठ, फोर सिक्सटी एट, और यहाँ एटीन को नाइनटीन से मल्टीप्लाई आ जाएगा two forty two, two forty two, यानी इन दोनों में कौन सा बड़ा है ये छोटा, इसको छोड़ दीजिए। इसके साथ अगला चेक करते तेरह बटा एटीन के साथ हम लोग क्या चेक करेंगे ट्वेंटी फाइव बटा thirty three, twenty five by thirty three को क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तेरह में तेरह में थर्टी थ्री से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो फोर थर्टी नाइन आएगा, कितना फोर थर्टी नाइन, और ट्वेंटी फाइव में एटीन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो फोर फिफ्टी, यानी करेक्ट इन दोनों में कौन सा बड़ा ये बड़ा है, यानी लास्ट आ गया, यानी सबसे बड़ी वाली संख्या कितना हो जाएगा पच्चीस बटा तेईस, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन बी। नेक्स्ट अगला, किसी कार्यालय में कुल कर्मचारी का पाँच बटा आठ भाग पुरुष कर्मचारी है तथा पुरुष कर्मचारी का दो बटा तीन भाग स्नातक है, ग्रेजुएट है, तथा महिला कर्मचारी का चार बटा पाँच भाग स्नातक है, तो बताइए कार्यालय में कुल कर्मचारी का कितना भाग स्नातक नहीं है? क्या है? स्नातक नहीं है, ये हमको ज्ञात करना है। देखिए टोटल कर्मचारी कुछ है उसका क्या कर रहा है पाँच बटा आठ भाग पुरुष है, यानी मेल की संख्या कितना दिया गया five by eight, five by eight, तो फीमेल की संख्या कितना हो जाएगा, फीमेल की संख्या अगर पाँच तीन बटा आठ, आगे क्या कर रहा है, तथा पुरुष कर्मचारी का तीन दो बटा तीन भाग स्नातक है। क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है, स्नातक नहीं है, दो बटा तीन स्नातक है तो नहीं वाली संख्या निकालना होगा, तो इसका एक बटा तीन निकालेंगे। दो बटा तीन अगर स्नातक है तो नहीं वाली संख्या कितना हो, एक बटा तीन, यानी पाँच बटा कितना हो जाए आठ तीन चौबीस, पाँच बटा चौबीस, ठीक। अब फीमेल का बात किया जाए तो चार बटा पाँच भाग स्नातक है, तो स्नातक नहीं है कितना, एक बटा पाँच भाग, यानी ये हो जाएगा तीन बटा चालीस। क्वेश्चन में क्या कर रहा है, तो कुल कर्मचारी का कितना भाग स्नातक नहीं है, यानी एक बटा चौबीस प्लस कितना एक बटा थ्री बाई चालीस को ऐड कर दीजिए। जब इसको ऐड कीजिएगा चौबीस और चालीस का एलसीएम लीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा एक सौ बीस, चौबीस और चालीस का एलसीएम एक सौ बीस और चौबीस से ये कितना मरते पाँच मरते कट जाएगा, प्लस चार ते बारह, तीन मरते तीन ते नौ, यानी पाँच चौबीस से एक सौ बीस कितना मरते कटेगा चौबीस पच्चीस, ऊपर कितना बच रहा है पाँच बच रहा है ना, यहाँ पाँच बटा चौबीस ना आ रहा है, पाँच बटा चौबीस यानी यहाँ हो जाएगा twenty five, five by twenty four, यानी ट्वेंटी फाइव प्लस नाइन यानी कितना हो जाएगा थर्टी फोर बटा one twenty, thirty four by one twenty. जब इसको डिवाइड कीजिएगा एक का आधा कीजिएगा तो ये आ जाएगा कितना सत्रह बटा साठ, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन डी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, एक पूर्णांक एक बटा दो प्लस ग्यारह पूर्णांक एक बटा दो प्लस कितना एक पूर्णांक एक सौ ग्यारह पूर्णांक एक बटा दो, और इसको ऐड करना है। तो सबसे पहले पूर्ण ये जो इन दोनों इस सभी को ऐड कर लिए अलग अलग, यानी one plus eleven plus one hundred eleven plus कितना वन थाउजेंड वन हंड्रेड इलेवन, यानी इसको ऐड कीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा, देखिए चार तीन दो एक, क्लियर है। अब जब इसको ऐड करना है one by two plus one by two plus one by two plus one by two, अब आप समझिए ये दोनों आधा और आधा मिलके कितना हो जाएगा एक, ये हाफ और हाफ मिलके वन, यानी वन प्लस वन कितना हो जाएगा टू, इसका वैल्यू टू, इनका टोटल का वैल्यू आ गया बारह सौ चौंतीस, बारह सौ चौंतीस प्लस कितना दो यानी कितना हो जाएगा बारह सौ छत्तीस, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन ए इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, ये देखिए इसको कैसे सॉल्व करते हैं, इसके लिए आपको एक फार्मूला पता होना चाहिए। क्या, कौन सा फार्मूला, ये फार्मूला है, देखिए ये जो दिया गया है इसका कैसे निकालते हैं, देखिए जो टू दिया गया इस टू की जगह पे हम लोग लिखते हैं एक्स, ठीक, एक्स यहाँ टू के power n minus one divide by two के पावर एन, यानी यह निकालते कैसे एक्स इंटू टू के power n minus one divide by two के पावर एन, यानी ये जो एक्स है यहाँ एक्स के जगह पे कितना दिया गया दो, ठीक, देखिए यहाँ दो, दो के पावर एन, एन कितना, यहाँ रूट को गिन लेंगे, एक दो तीन चार पाँच, रूट के पावर फाइव यानी दो के पावर पाँच माइनस वन डिवाइड बाय कितना, दो के पावर पाँच, दो के पावर पाँच होता है थर्टी टू, यानी दो के पावर पाँच होता है थर्टी टू, और थर्टी टू में से एक को घटाएंगे तो थर्टी वन, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन सी। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, देखिए जब इतना को बत्तीस से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या बचेगा। देखिए आपको एक फॉर्मूला पता होना चाहिए, ए के पावर एन प्लस बी के power n, where n is odd number, n क्या है, ऑड संख्या, ऑड संख्या, ये जो संख्या है वह ए प्लस बी से डिविजिबल होगा, ए प्लस बी से क्या होगा, डिविजिबल होगा, ए प्लस बी से डिविजिबल होगा। ठीक, कहने का मतलब देखिए क्वेश्चन में क्या करा, क्वेश्चन समझिए, अगर कोई संख्या, देखिए यहाँ पावर क्या है 97, ये पावर कितना है 97, दोनों क्या है ऑड संख्या, यानी ऑड संख्या है, यानी 127 के पावर कितना दिया गया 97 प्लस एक 97 के पावर कितना दिया गया 97, ये जो संख्या यह किससे डिविजिबल है, आप देखिएगा 127 प्लस 127 प्लस 97 से डिविजिबल है, और 127 प्लस 97 को ऐड कीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा, सात सात चौदह के चार हासिल, एक नौ एक दस दो बारह के दो हासिल, एक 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 दो, दो सौ चौबीस। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि यह क्या बत्तीस से डिविजिबल है, तो आप चेक कीजिए कि 224 32 से डिविजिबल है, तो आप 32 से डिवाइड कीजिएगा 224 को, देखिए कितना मरते, सात मरते लगाएंगे तो सात दूना चौदह इक्कीस, सात या इक्कीस एक बाईस, यानी 224 डिविजिबल है। यानी ये जो रिजल्ट आएगा 224 यह 32 से डिविजिबल है, यानी इस बात को यहाँ पे हम लिख सकते हैं, ये टोटल ऐड कीजिएगा तो कितना आ जाएगा 224, 224, और 224 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, सात गुने थर्टी टू, सात गुने थर्टी टू, यानी थर्टी टू से भी यह वाली संख्या डिविजिबल है, यानी कहने का मतलब रिमाइंडर क्या बचेगा जीरो। जब संख्या पूर्ण रूपेण कट जाएगा तो रिमाइंडर क्या बचेगा जीरो, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन डी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला कह रहा है three by sixteen, five by twelve, seven by eighteen का जी सी डी निकालना। जी सी डी करने का मतलब एच सी एफ निकालना, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना। एच सी एफ कैसे निकालता है, ऊपर वाले का एच सी एफ निकालते हैं, ऊपर वाले का एच सी एफ निकालते हैं, नीचे जो बचा हुआ इसका एल सी एम निकालते हैं। क्या ऊपर वाले का एच सी एफ और जो नीचे बचा हुआ रहता है उसका एल सी एम निकालते हैं। तो देखिए तीन, पाँच और सात का एच सी एफ लीजिएगा तो कोई भी कॉमन नहीं है, यानी कॉमन नहीं है तो एच सी एफ कितना आ जाएगा वन, एच सी एफ वन आ जाएगा। सोलह, बारह और अठारह का एल सी एम निकालिएगा तो ये एल सी एम आ जाएगा कितना एक सौ चौवालीस, कितना एक सौ चौवालीस, सोलह।
आके कितना एक का मतलब आप यानी एक बटा एक सौ चौवालीस इस प्रश्न का करेक्ट आंसर होगा। कौन सा? One by one forty four, यानी ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन क्या कर रहा है, दो पूर्णांक जिनका गुणनफल दिया गया 24 और के योगफल का न्यूनतम मान ज्ञात कीजिए। दो पूर्णांक मान लीजिए x और y है, इनका गुणनफल कीजिएगा तो यह 24 आ जाएगा, यानी x के जगह पे 1 रख सकते, y के जगह पे 24 रख सकते। दूसरा x के जगह पे 2 रखेंगे ये हो जाएगा 12, x के जगह पे 3 रखेंगे तो तीन अठे आठ तीन चौबीस, x के जगह पे 4 रखेंगे तो छः चार के चौबीस। अब 5 नहीं रख सकते, 6 भी नहीं रख सकते, 7 भी नहीं रख सकते, यानी अब रिवर्स हो जाएगा, यानी यही चार कंडीशन बनेगा। क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से क्या कर रहा है, इनका न्यूनतम योग का गुणन योग क्या होगा। देखिए 24 और 1 कितना हो जाएगा, 25 हो रहा है, 12 2 कितना हो रहा है 14, 8 2 10 1 ग्यारह, 6 4 10, यानी सबसे न्यूनतम सम कितना बन रहा है 10, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? Option D. नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, 10 संख्या का औसत 89 है, यदि एक संख्या 82 के बदले 28 लिया जा गया तो बताए वास्तविक औसत क्या होगा। 10 संख्या का एवरेज क्या दिया गया 89, क्या दिया गया 10 संख्या का एवरेज दिया गया 89, यानी 10 संख्या का एवरेज 89। अब देखिए 82 के जगह पे कितना लिख दिया गया 28 लिखा गया, 82 लिखना चाहिए जबकि लिखा गया 28, यानी कितना कम लिखा गया तो आप देखिएगा 54 कम लिखा गया, यानी एवरेज में 54 का वृद्धि, यानी एवरेज कितना हो रहा है 10 संख्या का, यानी 54 में 10 से डिवाइड कर देंगे तो एवरेज कितना हो जाएगा 5.4। जो एवरेज दिया गया उसमें हमको क्या करना होगा 5.4 का वृद्धि करना पड़ेगा, यानी 89 में 5.4 ऐड कीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा 0.4 चार, यानी 94.4 इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा? ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, किसी शहर की वर्तमान आबादी दिया गया है सोलह हजार, जिसमें से पाँच परसेंट की दर से वृद्धि होती है, तीन वर्ष के बाद शहर की आबादी कितनी हो जाएगी। देखिए शहर की पहले आबादी कितना दिया गया सोलह हजार, ठीक है, पाँच परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू देखिएगा तो एक बटा बीस होता है, यानी पहले बीस था तो कितना का वृद्धि, एक का वृद्धि, यानी कितना हो गया इक्कीस बटा बीस। फिर कितना हो गया पहला वर्ष, अगला वर्ष भी इक्कीस बटा बीस, फिर अगला वर्ष कितना हो गया इक्कीस बटा बीस। ठीक, जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो देखिए एक दो तीन, तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, यानी इन सभी से दो मरते कट जाएगा। इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस, दो मल्टीप्लाई चार सौ इकतालीस, इन दोनों को मल्टीप्लाई किए, फिर इक्कीस से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो अब इन सभी को ऐड कीजिएगा तो 21 का क्यू कितना होता है तो आपको पता होना चाहिए, इनमें 21 से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आ जाएगा बानवे सौ इकसठ, बानवे सौ इकसठ में दो से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आ जाएगा दो, नौ दूना बारह के दो हासिल, एक दो दूना चार एक पाँच, नौ दूना अठारह यानी अठारह पाँच बाईस दो, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन डी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, राम कुमार ने इकतालीस सौ में दो एलईडी टीवी सेट खरीदा, ठीक है, उनमें से एक को 20% लाभ पर बेचता है तथा दूसरे को 15% हानि पे। 20% का फ्रैक्शन वैल्यू होता है बीस पच्चीस सौ एक बटा पाँच, अब पंद्रह परसेंट का वैल्यू देखिएगा ये होता है कितना, पंद्रह परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू होता है तीन बटा बीस, कितना तीन बटा बीस। क्लियर है। हानि पर बेचने पर उसने पाया कि दोनों टीवी सेट का विक्रय मूल्य समान है, यानी एसपी दोनों का क्या है, सेम है, एसपी सेम है, ठीक है। तो कुल लाभ या हानि ज्ञात कीजिए। देखिए उनमें से क्या क्या, पहले को 20% लाभ पे यानी पाँच रुपया के सामान को उसने कितना छह रुपया में बेच दिया, ठीक। फिर कह रहा है कि बीस रुपया के सामान को उसने क्या किया, तीन रुपया का हानि पे यानी सत्रह रुपया में बेचा। लेकिन कह रहा है कि एसपी दोनों का सेम है, यानी इन दोनों को बराबर करने के लिए ऊपर सत्रह से मल्टीप्लाई करेंगे, नीचे कितना छः से मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों सेम हो जाएगा। तो इधर भी सत्रह से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इधर कितना छः से, तो यानी ऊपर का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, टोटल ऐड कीजिएगा तो ये हो जाएगा सत्रह पचे पचासी एट्टी फाइव और बीस छक एक सौ बीस यानी एक सौ बीस, ठीक है। यानी सत्रह छक कितना हो जाएगा एक सौ दो और नीचे कितना सत्रह छक एक सौ दो, ठीक। कहने का मतलब उसने पहले कोई सामान को कितना में खरीदा था, पचासी और एक सौ बीस को ऐड कीजिएगा ये हो जाएगा कितना दो सौ पाँच रुपया में उसने कोई सामान को खरीदा। जब बेच रहा है तो कितना में बेच रहा है, दोनों बराबर है, यानी दो सौ चार रुपया में बेच रहा है। उसको कितना का प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है, पाँच एक दो सौ पाँच में खरीदा दो सौ चार में बेचे तो लॉस कितना का होगा, एक यूनिट का लॉस हो रहा है, कितना एक यूनिट। क्वेश्चन में कह रहा है कि कुल इतना में दो टीवी सेट खरीदा था, खरीदे कितना 205 यूनिट में, 205 यूनिट का वैल्यू कितना दिया गया इकतालीस हजार यानी फोर्टी वन ट्रिपल जीरो। जब इसको काटिएगा तो ये कितना मरते कट जाएगा, पाँच दूना दस दो मरते, यानी ये कट जाएगा दो सौ मरते, यानी एक यूनिट का वैल्यू 200 आ रहा है। तो पूछ क्या रहा है कि हानि हो रहा है, यानी यहाँ पे तो लॉस हो रहा है, माइनस आ रहा है, यानी ये प्रॉफिट कैंसिल हो जाएगा। कितना का लॉस हो रहा है, 200 यूनिट का क्या होगा, लॉस होगा, 200 यूनिट का हानि होगा। क्लियर है। यानी अब क्वेश्चन में देखिएगा, देखिए ऑप्शन ए में भी हानि है, ऑप्शन सी में भी हानि है। तो हमने पहला प्रेफरेंस पहले वाले ऑप्शन को देंगे, जो मिलेगा उसमें पहले वाले, यानी ऑप्शन ए इसका करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए।
जब x को छः, बारह, अठारह और अट्ठाईस में से प्रत्येक में जोड़ा जाता है तो इस प्रकार के क्रम में प्राप्त होने वाली संख्या का एक समान अनुपात होती है। Five x minus eight ratio x plus four का मान ज्ञात कीजिए। ये क्या कर रहा है कि x यानी सिक्स प्लस एक्स, ठीक है, डिवाइड बाय कितना, ट्वेल्व प्लस एक्स। ये जो रेशियो है यह समान रेशियो प्राप्त होगा कब, जब 18 प्लस एक्स और 28, 28 प्लस एक्स को सॉल्व कीजिएगा। जब इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करके जब सॉल्व कीजिएगा तो यहाँ से आपको x का वैल्यू कितना प्राप्त हो जाएगा, यहाँ से x का वैल्यू आपको 12 प्राप्त हो जाएगा। कितना, 12। यहाँ से x का वैल्यू आपको कितना प्राप्त हो जाएगा, 12। आप इसको सॉल्व कीजिएगा और x का वैल्यू 12 प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। अब क्या कर रहा है, दी गई इक्वेशन में x का वैल्यू पुट कीजिए, यानी बारह पच्चीस साठ, साठ में क्या करना है, आठ को घटाना है, ठीक। रेशियो कितना, बारह प्लस चार कितना हो जाएगा, बारह चार सोलह, दस में से आठ किया दो, यानी बावन रेशियो कितना हो जाएगा, सिक्सटीन। बावन रेशियो सिक्सटीन को चार से काट देते हैं, चार चौके सोलह, चार ते बारह, यानी थर्टीन रेशियो फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा, ऑप्शन डी। ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन डी। क्लियर है। जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये आसानी से इस तरह से सॉल्व कर सकते थे। इसको क्रॉस यहाँ से मल्टीप्लाई कीजिएगा, फिर इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा, सिंपल इक्वेशन बन जाएगा जहाँ x का वैल्यू आप आसानी से निकाल सकते हैं। क्लियर है। चलिए, thank you for watching this video. ऐसे ही वीडियो पाने के लिए अपने channel BSc Bihar state exam को Subscribe कर ले, साथ ही बेल बटन को दबा दे ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। Thank you once again.